मौधिप्रदेश के उज्जेश शेहर में स्री महाकाल इश्वर जोतेलिंग देश का एक लौता दक्षर मुखी जोतेलिंग है या भगवाश्व भक्तों को कालों के काल महाकाल के रूप में दर्शन दीते हैं कहा जाता है कि अवन्तिकापुरी के राजा विक्रमादत्य भाबा महाकाल के भक्त थे और भगवाश्व के ही आशीश से उन्होंने यहां करीब 32 सालों तक श्रासन किया अब चूकी प्रदेश में चुनाव हैं ऐसे में बहारी नेता महाकाल के दर्शन करने यहां पहुँच रहे हैं साथ ही इसी बहाने यहां राजनीती से खुद को जोड़ रहे हैं इसी कड़ी में करनाटक के उपमोखी मंतरी डीके शिफकुमार आज तर के बाबा महाकाल के दर्बार में पहुँचे और भस मारती में शामल होए दो दन के दोरे पर MPI डीके शिफकुमार के मारे तो वो भगवान महाकाल और रिकाल भहरव के भक्त हैं और उनका जब समय खराब चल रहा था तब भी वो दर्शन के लिए तीन बार वो जैन आ चुके हैं दीके शिफकुमार ने कल रात भगवान काल भहरव के दर्शन किये थे और आज जो तरके वो बाबा महाकाल के भस मारती में शामल होकर आशिरवाद लेने पहुँचे और सभी के खुशहाली के लिए कामना की विशिफकुमार ने कहा कि माकाल इश्वर ने हमें करनाटक में सरकार के रूप में लोगों की सिवा का अफसर दिया है मैं यहाँ चुनाब बस से पहले भी आया था आज से हम करनाटक में महीलाओं के लिए बसों का किराया फ्री कर रहे हैं एक तो भिशन दर्भी सूरज उगल रहा आग का गोला ट्रक में आग लगी और ट्रक में रखी लकडियां जिसकी वज़ा से नजर आ रहा है आग का रौदर रूप यह तस्वीरे खंडवा की है जहां पेट्रोल पंप के पास महू से अमलापुर की ओर जा रहे ट्रक में आग लग गई देखते ही देखते आग ने ऐसा रौदर रूप दिखाया कि पूरा ट्रक दूधू कर जल उठा आग ने पूरे ट्रक को अपनी जद में ले लिया ट्रक में रखे लकड़ियों की वज़ा से आग तेजी से फैलता गया वहीं मौके पर दमकल बिभाग को सूशना दी गई मौके पर पहुँची दमकल की गारियों नी आग पर काभू पा लिया यहासा खर्णवा हरसूद रोट की है गर्मी के दिनों में आग लगने की घटना अकसर सामने आती रहती है एक बार फिर राजधानी भुपाल से तस्वीरे सामने आई है जहां इलेक्ट्रिक की दुकान में देरात आग लग गई इस आग के चपेट में आकर दो दुकाने स्वाहा हो गई तस्वीरे देरात की बताई जा रही है जहां दुकान में आग लगी थी आग इतनी भयावे थी कि सुबह तक दुकान धूधू कर जलती रही तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह आग की लप्टे उठ रही है इस आग की लप्टों में दुकान में रखा सारा समान जलकर खाक हो गया हाला कि मौके पर दमकल विभाग को सूचित किया गया लेकिन आग इतनी तेज थी कि आग पर काबू पाते पाते दुकान जलकर स्वाह हो गई बिवाद, बिवाद के दौरान गुस्सा और गुस्से के बाद चाकुबाजी और फिर जो हुआ हम दिखाएंगे लेकिन उससे पहले उस तस्वीर की पूरी कहानी जान लीजिए दरसल राइगर्ड में दो यूबकों के बीच किसी मामले को लेकर बिवाद हो गया देखते ही देखते बिवाद इतना बढ़ गया कि एक यूबक के पेट में चाकुबाजी से वार कर दिया चाकु यूबक के पेट में आधा गुस गया तब ही उसे लेकर लोग जिला अस्पताल पहुँचे जहां आपातकाल में कोई सीनिर डॉक्टर मौजूद नहीं थे वही मौजूबूत करमचारियों के मुताबिक मामला गंभीर था इसलिए घायल यूबक को बिना प्रात्मिक उपचार के मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया गया इस घटना के बाद दो बाते सामने निकल कर आती है कि क्या जिला अस्पताल में आपातकालिन विवस्थाओं के नाम पर कुछ है या नहीं तो वहीं दूसरा ये की क्या एक छोटे से विवाद के बाद इतना बड़ा कांड हुआ है और पुलिस कहां है किसी भी तरह की सड़क दुरगटना को रोकने और स्कूली बच्चों को सुरक्षा के मद्दे नजार यातायाद विभाग ने कमर कसली है यातायाद विभाग ने आज से स्कूली बसों की फिटनिस जाच शुरू की है राइपूर में स्कूलों में नया सत्र शुरू होने से पहले बसों और चालकों की जाच शुरू हो गई है राइपूर स्पी प्रिशान्त अगरवाल के निर्देश पर यातायाद पुलस और परिवाण विभाग द्वारा संयुक तरूप से चात्र चात्राओं की सुरक्षा और सुगम सुरक्षित आवागमन के लिए जिले के शेक्षरिक संस्थानों में संचालित स्कूली बसों की मेकैनिकल जाच होगी इसके साथ ही चालक और परिचालकों का निशुलक नेत्र परिक्षन भी किया जाएगा आयोजन पुलस परेट ग्राउंड में किया गया इस जाच शिवर में कुशल मेकैनिकों द्वारा स्कूल बसों का मेडिकल जाच किया जा रहा है मतादे चात्र चात्राओं की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए प्रदिवर्ष के अनुसार इस वर्ष भी यतयाद पुलस राइपर और परिवहन विफाग द्वारा स्नयुक्त रूप से शिक्षन सत्र प्रारम के पूर्व स्कूल बसों का मेडिकल जाच शिवर तथा चालक परिचालकों का स्वास्त नेत्र परिक्षन शिवर का आयोजन किया जा रहा है गले में सफेद गमचा बदन में नीले रंगी शिर्ट स्वभाव में संकी और दिखावट दबंगई वाली यह इंसान नहीं बलकि इस इंसान के रूप में इससे जलात कह सकते हैं क्योंकि जिस तरह से बदमाश पीले रंग का टी-शिर्ट पहने इस पुजारी के पटाई कर रहा है इससे देखकर इतना ही कह सकते हैं कि इस व्यक्ति में वेदना नाम की एक कोई चीज नहीं है तस्वीरें भिंट की हैं जहां गोहत के नरसिंग मंदर के पुजारी के एक बदमाश ने पटाई कर दे देखें कैसे यह बदमाश पुजारी के उपर ताबर तोड हमले कर रहा है तस्वीरों में देख सकते हैं कि कुछ लोग पुजारी को बदमाश के चुंगल से छुडानी की कोशच भी कर रहे हैं हाला कि वो इसमें बहुत देर तक काम्याप नहीं हो पाते लोग लगातार कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह इस बत्माश के चुंगल से छुड़ाया जाए मुई पिटाई का वीडियो सामरी आने के बाद पुलस सेसे टिवी के आधार पर आरूपी की तलाश में जट गई है हाला कि पुलस के हाथ अब तक खाली है कहते हैं मा की ममता से बढ़ कर कुछ नहीं होता पिता के लिए एक बेटी लाडली होती है माबाप का सपना होता है कि वो अपनी बेटी की शादी धूमधाम से करेगा लेकिन जब बच्चे अपनी मर्जी से या अपने पैरेंस के खिलाफ होकर कोई बड़ा कदम उठा लेते हैं तो उनका गुस्सा देखने के लिए मिलता है एक ऐसा ही मामला सामनी आया है जहां एक माबाप ने अपनी बेटी को मरत बता दिया जी हां हम बात करेंगे जबलपुर की जहां एक मुस्लिम युवक से शादी करने वाली युवती के परिजनों ने अपनी ही जिन्दा बेटी को म्रद खोशित कर दिया बतादी की लड़की ने अपनी पसंद से एक मुस्लिम लड़के से लव मैरिज की थी जिसके बाद परिवार की लोगों ने बेटी के शोक संदेश के काट शपवा कर उसे मुर्द खोशित कर दिया इतना ही नहीं इस शोक संदेश में परिवार ने बेटी को कुपुत्री और नरकवासी तक बता डाला जानकारी के मुताबिक युपती ने इसी साल जन्वरी में मुस्लिम युवक से शादी कर ली थी जिसकी जानकारी उसके परिवार वालों को नहीं थी कई नेटा ऐसे होते हैं जो अपने अलग अंदास की वज़े से अकसर सुर्ख्यों में रहते हैं जनता के बीच हमेशा कुछ ऐसा कर गुजरते हैं कि जनता के दिल में बस जाते हैं ऐसे ही एक है उत्राखंट के सीम उत्तरागंड के सीम पुश्कर सिंग धामी अक्सर अपने काम को लेकर चर्चा में रहते हैं उत्तरकाशी दोरे पर आई सीम पुश्कर सिंग धामी आज सुधा सवीरे खेत में पहुँच गया और वहाँ उन्होंने नकिवल हाथ से चलने वाला ट्रैक्टर चलाया बलकि खेत में बीच बेब होई तस्वीरों में सीम के सनूखी अंदास को देख सकते हैं सीम केत में हाथों से ट्रैक्टर चला रहे हैं इनके इस अंदास को देखकर हर कोई गदगद हो गया वहीं CM सिर्फ ट्रैक्टर ही नहीं चलाए बल्कि वहां लोगों से मुलाकात भी की CM ने लोगों से मुलाकात कर उनका हालचाल भी जाना शादियों में खाना किससे पसंद नहीं होता तरह तरह क्या आइटम, लजी, स्वाह, शायद ही कोई हो जिसे शादी का डिमंतरन मिले और वो ऐसी मौके पर ना जाए लेकिन सोचिए, अगर आप शादी में खाना खाते हैं और खाना खाने के बदले जुर्माना देना पड़े वो भी चुवा चूत की वज़े से तो समझे हम कितने विकसित हैं ऐसा ही मामला राचगर से आया जह वालमी की समाज के शादी में खाना खाने गए मालाकार समाज के एक व्यक्ती को भारी पड़ गया उस शक्स पर उसके ही समाज वालों ने जुर्माना लगाया बतादेगी व्यक्ति वाल में कि समाज के एक युवक की शादी में शुरकत करने पहुचा था वहां मौजूद लजीज खानों का स्वाद भी चखा लेकिन इस्वाद उन्हें भेंगा पड़ा मालाकार समाज ने उस व्यक्ति पर 51 सो रुपय का जिन्माना लगाया साथी मुंडन कर समाज से बाहर करने की बात कहें अब ऐसे में समझ सकते हैं कि हम भले ही 21 सदी में रह रहे हैं लेकिन कुछ समाज आज भी 12 सदी की तरह सोच रखता है कहने को तो कबार एक ऐसा व्यपार है जिसमें वो समान खरीदे जाते हैं जो हमारे काम का नहीं होता जो समान अपने काम का नहीं होता है उस समान को हम कबाडियों को बेच देते हैं लेकिन कबाडियों ने इसे गोरक धंदा बना दिया है और वो सिर्फ कबाड ही नहीं खरीते बलकि इस कारोबार के आड़ में अव्यद सामान भी खरी देते हैं जिसमें चोरी का सामान शामिल है अब दुर्ग पुलिस ने कबाडियों पर शिकन जकसा है पुलिस ने कबाडियों पर कारवाई करते हुए 40 से अधिक कबाड कारोबारियों पर शापा मारा शापा मारी के दुरान करीब 100 से अधिक जवानों को तैनात किया गया जिसके बाद कबाड कारोबारियों में हर कंप मज गया इन 40 कवाडियों पर छापे मारी के लिए 40 टी में बनाई गई गर्मियों में आग लगने की घटना अकसर सामने आती रहती है कभी गाडियों में आग तो कभी किसी दुकान में अब आग की एक और तस्वीर सामने आई है यह तस्वीर दुर्ग के पार्टन थाना इलाके की है जहां HDFC बैंक की शाखा में आग लग गई आग लगने से बैंक में रखे सारे दस्तवे जलकर खाक हो गए वहीं सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची दमकल विभाग के गाडियों ने आग पर काबू पाया आग किन कारणों से लगी इस बात की जानकारी अभी तक नहीं मिल पाई है पुलिस का काम कानून व्यवस्था बनाए रखना होता है कानून का पालन करवाना होता है लेकिन सूची अगर पुलिस पर ही कोई अपनी दबंगई दिखाए पुलिस के साथ गाली गलोच करे तो इसका मतलब है कि उसे पुलिस प्रिशासन और कानून से कोई खौफ नहीं मनींद्रगड से दबंगई का एक ऐसा ही वीडियो सामने आया जहां कुछ दबंग द्वारा पुलिस के साथ गाली गलोच की गई दरसल पुलिस कर्मी एक पेट्रोल पंप के सामने से ट्रक को हटाने पहुचा था इस दोरान दबंग पुलिस के साथ गाली गलोच करने लगे तस्वीरों में देख सकते हैं पाँच दबंग किस तरह एक पुलिस कर्मी पर अपनी दबंगई दिखा रहे हैं पुलिस जवान मनींद्रगड सिटी को त्वाली थाने में पदस्थ हैं अब इस तस्वीर को देकर इतना ही कहेंगे कि दबंगों को पुलिस का कोई खौफ नहीं है कांकिर जिला मुख्याले से महज 20 किलोमीटर दूर किरगा पाटी गाव के लोगों को एक अदद पुल की दरकार है इलाकी की लोगों को 12 साल से सिर्फ एक पुल का इंतजार है ग्राम पंचायत मांदरी के आश्रित ग्राम किरगा पाटी के लोग बारिश के दिनों में काफी कठिनाईयों का साबना करते हैं महस देड किलोमीटर की दूरी तह करने के लिए लोगों को पांच गाव गूब कर अपनी ज़रूरतें पूरी करनी पड़ती है और ग्राम पंचायत मांदरी गाव आते हैं पुल नहीं बन पाने पर पीड़ेब्लीडी के अधिकारी हमेशा टेंडर की प्रक्रिया में देरी को जिम्यदार बता रहे हैं अस्पताल की तस्वीर और सडक पर खड़ा ये पिक अप वहन इस खबर की कहानी बता रही है बता रही है कि सडक पर कुछ तो ऐसा हुआ जिसकी वज़ा से लोग अस्पताल में भरती है ये तस्वीर कोरबा की हैं जहां याक्यों से भरी एक पिकप पलट गई इस गाड़ी में करीब 30 लोग सवार थे जिसमें सिर्फ 15 लोग घायल हो गए तो वहीं लगभग 8 लोगों को गंभीर चोटे आई है इन घायलों में महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं बता दें कि ये सभी छटी कारिक्रम में शामिल होने के लिए चैतमा नवापारा से बरीडी ही जा रहे थे इसी दौरान ये हादसा हो गया हादसा होती ही चिक पुकार मच गई मौके पर पहुंची पुलस ने सभी घायलों को अस्पताल में भरती करवाया है जहां सभी का इलाज जारी है वहीं हादसे के बाद पिक प वहन में यात्रियों को ले कर जाना सवाल खड़ा करता है गर्मी का मौसम है ऐसे में मीचे मीचे तरबूच खाने को मिल जाएं तो क्या कहने कोरिया में तरबूच की पैदावार इस बार अच्छी भी हुई है और लोग जम कर मौसमी फल का आनंद उठा रही है लेकिन इस सब के बीच जिले में बिक रहा है पीला तरबूच कोरिया समेच संभाग में ये चर्चा का विशे बना हुआ है वैसे तो तरबूच उपर से हरा और अंदर से लाल होता है लेकिन कोरिया के किसान भरत राजबाडे ने तरबूच की अलग किस्म की खेती की है इन्होंने तरबूच की तीन किस्मों को लगाया है जिसमें सबसे अलग पीले रंग का तरबूच है जो खाने में काफी मीचा है और अंदर से लाल निकलता है वहीं दूसरी किस्म में तर्बूज हरा रंका है पर अंदर से एकदम पीले रंका निकलता है ये भी काफी मीचा होता है और स्वाद भी अलग है तीसरे किस्म का प्रायह सभी जगा पाए जाने वाला तर्बूज है इनके पीले तर्बूज की जिले में काफी मांग है लोग उनके खेतों तक पहुँच कर तर्बूज खरीद रहे हैं कोरिया में हर तरह के फल यहां की जलवायू में पैदा हो रही है जब इस तरह के अनोकी पैदावार करने वाले किसान भरत राजवाडे से बात की तो उनका कहना था कि शुरू शुरू में काफी चिंता हो रही थी कि कोरिया की जलवायू में इस तरह के तर्बूज लगाने का प्रयास सफल होगा या नहीं लेकिन तर्बूज की पैदावार अच्छी हुई और लोग भी इसे काफी पसंद कर रहे हैं आने वाले साल में पैदावार को और बढ़ाया जाएगा कहीं गर्मी तो कहीं बारिश, मौसम हर रोज करवटे बदल रहा है कहीं ठंडी हवाय रहत दे रही है तो कहीं आन्धी लोगों को परिशान कर रही है कांकेर में भी कुछ ऐसा ही चल रहा है जहां हर दूसरे दिन मौसम की आँख मिचोली चल रही है तस्वीरे कांकेर के पंखा जूर के रविंद्र नगर गाउं की है जहां आंधी बारिश ने तबाही मचा दी है आंधी बारिश इतनी तेज आई की तस्वीरों में देख सकते हैं कि कैसे कई घरों के छट उड़ गई है घर के उपर से छट ही गायब हो चुकी है तो वहीं पीवी से 37 नंबर स्कूल का भी छपपर उड़ गया है तस्वीरों में आंधी तूफ़ान के बाद आई इस तबाही के मंजर को आप देख सकते हैं इस आंधी तूफ़ान ने तबाही मचा दी है गंगोत्री से कलश यात्रा लेकर और बागेश्वर धाम के लिए निकली शिवरंजनी तिवारी ने एक बार फिर अपने मन का भाव व्यक्त किया है और इस बार तो खोल कर दिल की बाद बताई है लाखो भक्तों के बाबा यानी पंडित धीरेंद्र शास्त्री को प्राण नात कहकर उन्होंने संबोधित किया है बाबा के पंद्रा तारी के एकांत वास में जाने की खबर से शिवरंजनी बेचैन है और प्रार्थना कर रही है कि बाबा उन्हें दर्शन देने की क्रपा करें बाबा से भेट करने के लिए MBS 16 शिवरंजनी तिवारी गंगोत्री से बागेश्वर धाम तक की पद्यात्रा कर रही है ये पद्यात्रा चित्रकूच से बागेश्वर धाम के लिए रवाना हुई है और पन्ना जिले की सीमा में प्रवेश कर चुकी है यात्रा 15 तारीक को खत्म होगी शिवरंजनी ने 16 जून को बाबा से मुलाकात का दावा किया लेकिन बाबा के एकांत वस में जाने की बात कही जा रही है लेकिन शिवरंजनी को भरोसा है कि बाबा उन्हें दर्शन देंगे उन्हें भरूसा है कि हिर्दय की पुकार व्यर्थ नहीं जाएगी बड़ी संख्या में पुलिस वल आरोपियों के घर पहुंची घरों की तलाशी ली लेकिन एक भी आरोपी पकड़ में नहीं आया गंगा जमना स्कूल की प्रवन समीती में मुस्लिम मेंबर्स के लावा हिंदू और जैन समाज के लोग भी हैं इनके खिलाब भी मामला दर्ज क जान के आगया है और पुलिस गिर्फ़तारी के लिए दबिश दे रही है पुलिस ने जैन समाज के एक वैपारियों और गंगा जमना ट्रस्ट के ट्रस्टी शालेंद्र जैन के घर पर भी दबिश दी पुलिस शालेंद्र जैन के बेटी और भतीजे को ठाने ले गई जब जायन समाज के लोगों को इस बात की जानकारी मिली तो लोग गुस्से में आ गए और बड़ी संख्या में थाने पहुँच विरोज जाहिर किया। अधिकारे इस कारवाई से जुड़ी जानकारी नहीं दे रहे हैं। हिंदू लड़कियों को हिजाब पहनाए जाने के खुलासे के बाद गंगा जमना स्कूल से जुड़े कई बड़े खुलासे हुए हैं जिसके बाद स्कूल के खिलाफ कारवाई जारी है। पुलिस अब स्कूल के प्रवन समीती के सदस्यों की गिरफतारी के प्रयास में जुटी है। विबानी से करीब 6-7 किलोमीटर दूर इस्थित नातुवास गाउं में आज करीब 750 घर हैं। ये देख गाउं के लोग परिशान हो गए। तब गाउं के महंत फूल पुरी ने बचे हुए पशूं को एक रस्से के नीचे से निकाला और गाउं वालो को कहा कि गाउं का कोई भी आदमी कभी दूध नहीं बेचेगा। फिर कभी इस गाउं के पशूं में ऐसी बीमारी नहीं आएगी। तब से लेकर आज तक किसी ने दूध नहीं बेचा। ऐसे में हर कोई सवाल करता है कि ग्रामेन खर्च वहन कैसे करते हैं। इसके बारे में नाथुवाज गाउं के लोग बताते हैं कि गाउं में कोई भी दूध नहीं बेचता पर घी बना कर सभी बेच सकते हैं और बेचते भी हैं। इसी से भैसे का खर्च भी निकल जाता है और कुछ बचद भी हो जाती है। कई बार कुछ लोगों में एंटीक चीजों का कलेक्शन एक शौक की तरहा शुरू होता है। मुगल, मराठा और अंग्रेश के समय के पुराने सिक्कों का संकलन इनके पास है। इसके लावा इनके पास शाइना, मंगोलिया, कनारस, सहित कई देशों के पुराने सिक्के भी मौजूद हैं। जुन्हें देखने के लिए देश विदेश से लोग इनके अहां आते हैं। इसके लावा इनके पास कई एंटीक चीजों का कलेक्शन भी रखा हुआ है, जो कि हमेशा आकर्शन का कींद्र बना रहता है। खास बात के है कि इस काम को वो पीड़ी दर पीड़ी कर रहे हैं।